तो गाइस वेलकम और यह अरजन वीडियो स्रिफ उन लोगों के लिए जो कि मुझे सिगनल नहीं समझ पारें क्यों बहुत से लोगों कि है और से मुझे कुछ मेल साई के सर वह नहीं समझ पारें कुछ सिगनल में वह पैदा एक्जिट ले ले रहे तो कुछ मेंबर्स का पैड में भी तो वेट करो तो कि मेंबर्स जूड़ रहे एक सो साथ मेंबर हो चुके मैं थोड़ा वेट कर रहा हूँ विज़ो पैड मेंबर से वो भी एक बार कनेक्ट हो जा है हमारी सेशन स्टार्ट करने मजा आएंगा काफी लोग जोड़ रहे हैं हां संतुष में दबल वीडियो से बनाना पड़ा कि जो मेरे अभी एक दो दिन से सिग्नल्स काफी में पोस्ट कर रहा हूँ बेसिकल पेड में भी और फ्री में भी तो कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ रहे हैं कि सर वो कन्फीज रहे सिगनल को कैसा यूज के रहे तो आज पुरा फंड उस पर्टिकुलों कोई में लग चुका है उसके बाद भी अगर न्यू कोईंस का सिगनल में दे रहा हूँ तो आपको उसको क्या समझना हूँ आपको उसको पर्चेस कीस तरह करना होँगा और मैं सिगनल दोरों कोईंट पर दे रहा हूँ अपने बिट्रेक् अगर आप हर बार ये खेल दे रहा हूँगे तो दस पंदर बीस तीस दोरो तो आपको सिफ ट्राजनेशन फीस में चला जाएंगा तो मैं कुछ आपके सामने वैल्यू रखने वालो कुछ समझाने वालो आपको क्या अगर मेरे सिगनल फॉलो कर रहे हूँ तो उसको यह ठीक है शायद में भी मेंबर्स जूड़ चुके है हमारे साथ मैं भी सेशन स्टार्ट करता हूँ वेट कर लेते हैं थोड़ा सब पता नहीं मैं तो इन्फॉर्म कर जिया था सब को या बाद में आके होँ देख लेए तो यह बता हूं है कि आपको किस तरह में सीगनल को पोस किया चिन से कर दिन का जैसे कि मैंने कल के दिन में को पatar किया था अय काङ toss जितने चार नोगा क्यात और आपको शिगनल के वांकिन रशाओर तक celebrate अबो अपने ऊपने बिटो कॉइन किया और लगा है आपके पस अभी fund नहीं है बिल्कुल, आपके पस बिल्कुल फंड है अपने पैसा जो हो था आपके मैं जो signal दे उसमें आपने लगा दिया है, अब उसके पास मैंने आपको पाश्वा कोईन दिया हूँ, तो आपको exit अगर लेना है, मान के चलते कि मैंने okay cash दिया हूँ, okay cash मे अगर आप पास से 10% profit में हो, तो आप उसको exit लेकर new coin में entry ले सकते हो, या नहीं तो आप सिर्फ वो coin में भी रह सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं जो new coin दो उसको आपको avail करना है, मैं जायत तर सिगनल इसके लिए रहा हूँ क्योंकि हमारे पास opportunities काफी है, और हमारे पा users के पास बड़े bitcoin से, 10 bitcoin है, 5 bitcoin है, तो उनके पास जो bitcoin है, उनको आसान ही हो रही है, कि वो आपने multiple, 10-12 coin में invest कर दो उनको profit अच्छा हो रहा है, तो इसके लिए में पास opportunity मिल रही है, तो मैं आपको signals को share कर रहा हूँ, और जायत जादा में दे पा रहा हूँ, तो आपको फि इसी टेल हो, जो new coin दिया है, उसमें इंटर करो, नमबर चीज, loss में sell नहीं करना है, मान के चले है, मैं चार signal दिया हूँ, उसमें से okay cash अगर फिलाल नीचे है, bottom में है, जो price by price उसके नीचे है, उसके बात अगर मैंने new signal दिया हूँ, तो purchase नहीं करना है new coin को, क्योंकि लॉस आप अगर अगर फिलाल नहीं करना है, उसको फिलाल करना है, उसका price उपना है, मैं जो signal दे रहा हूँ, यह नहीं कि मार्केट सिधा उपर जाए, मार्केट फ्लक्शूशन बेस में जाएंगा, लेकिन जो target है, इन्शालों धरूर हीट करेंगा, तो मैं अगर okay cash दिया हूँ अगर फोड़ा सा नीच है तो आपको loss में sale करके new signal को या new coin को follow नहीं करना है, loss में hold करना है, market फोड़ा उपर जाता है, लिकना चाहते हो, exit ले सकते हो, या नहीं तो जो particular coin में हो, उसके अंदर hold करकर बैट सकते हो, लगबग 200 लोग है, तो जो लोगों अभी तक नहीं देख लीजे जाकर, चोटर से वीडियो बनाओं, जादा बड़ा नहीं बनाओं, टाइम नहीं है, तो स्टार्टिंस एक पर जाकर देख लीजे, मैंने स्टार्टिंस बहुत कुछ बता चुका हूँ, तो अगर मैंने चार coin का investment हो चुक है, उसमें से अगर particular coin minus में है, तो उ तो फिर उस स्टिति में आप कोई particular exchange पर ही रगो, या तो Bittrex पर रख दो, या तो स्रिफ Binance पर ही पूरा fund रखो, आपको अगर Bittrex आएंगा तो Bittrex पर trade कर दो, या फिर अगर आप Binance पर trade कर दो, क्योंकि जो opportunity मिल रहे हैं, जो coins मिल रहे हैं, तो मैं signals प्रोवाइड कर रहा हूँ, एक चीज़ आपको बस याद रखना है, अगर मैंने कोई signal दिया हूँ, अगर वो loss में है, तो इसको loss में sell नहीं करना है, loss में sell बिल्कुल नहीं करना है, वेट करना है, अगर आपको exit लेना है, तो rate-to-rate लीजिए, वहना market जब आप आएंगो, जो target बताएं, उ profit हो चुका है, तो exit लेकर new coin में वापिस investment कर सकते हो, तो इस इसको आप बिल्कुल डियान से याद रखिए, क्योंकि बहुत से अभी मुझे mail सारत है, इसके मैंने सोचे कि एक बार लाइफ आगे सभी को बता दू, कि आपको किस तरह follow करना है, मेरे signals को, और अगर आप अपन अगरे सकते हैं, वह न फाइदा नहीं होने वाला है, तो यहीं चीज में आपको बताने के लिए हम पर आया था, और मैं फिलाल कोई भी यह आपर नहीं रखने वालों कोई आपको कोशन आपको कोशन हो चुक है, लंबा वीडियो नहीं बनाना चाता हूँ, जो अभी कोई सेल करने की जवर선 मेरे के नहीं हो जो अगरे जेकरने की सब्सक्राइब करने जया हो धाको कुई सब्सकर करने क counterpart बतान Making Dragon निकल जाओ कोई मसले नहीं अगर मतलब आपको पैटिटो कोई में दस से पास परसन को प्रॉफिट हो रहा है एक्सिट लेना चाहिए तो बिल्कुल ले सकते हो में टार्गेट कर फिर वेट ना करो जो डेली बीसिस पर ट्रेड करना चाहिए तो पास दस परसन हो रहा है तो काशी अच्छी बात हो जाएंगा कोई दिक्कत नहीं है अब अरनिंग टेप्स हैं पर हम अपर दोनों यूजर से हैं तो हमको दोनों का देखना है तो मुझे जो अपरचिटी मिल रही है मैं दोनों जब से पोस्ट कर रहा हूँ तो आप उस तीसको अवेल कर सकते हो और आप जाएंगा टार पर जाएंगा क्योंकि हर कोई सीधा उपन जाएंगा अपन डाउं फ्लक्ट्वेशन होगा और अगर जो मुझे लगता है कि अगर फिर लॉस में ही जाने वाला है या फिर नीचे ही जाएंगा आप अधर को मैं आपको एक्सिट बता दूँगा कि आप इसको द्यान में रखो और नेक्स रम यह गलती ना करो जो इनने गलती किया है वहना फिर काफी लॉस हो जाएंगा आपको तो फिलाल के इस वीडियो में यही एक्स्प्रेंगा को करना था और गगन दिंगर अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है तो क्यू आकर देखते तो वीडियो ना देखो और अपने घर पर बैटो और चैनलों को अंसब्सक्राइब करो ठीक है अगे लिए आपका कॉमेंट नहीं आना चाहिए गवन तो वीडियो को नहीं करना चाहिए और काफी कोईन मुझे अभी अन्नेसिस करना बागी है तो तो तील डाट टेक कैर औ जो अभी आ रहा है तो उनसे रिक्वेस्ट को वीडियो को एक बड़ स्टार्टिंग से देख लो जिसने लाइक नहीं किया तो लाइक को ठोड़ो असलाम अलेकूम अलहाफेश जैहिंद